कॉंग्रस के स्पीक अप इंडिया अभ्यान के तहट कॉंग्रस के पूरा अध्यक्ष राहुल गांथी ने भी केंद्र सरकार से चार मांगी रखी है राहुल गांथी ने एक विडियो संदेश जारे कर पहले देश की जनता से आहवान किया ये हर भारतिय के लिए एक साथ खड़े होने और एक स्वर में बोलने का समय है आस्तित्व के लिए संगर्श कर रहे हमारे भाईयों और बहनों के लिए उन लोगों के लिए जिनकी आवाज खामोश कर दी गई है निराशा और भैबीत लोगों के लिए हम भारत हैं, हम सभी मिल जुल कर कुछ अलग कर सकते हैं भाई और बहनों, कोविट के कारण हिंदुस्तान में आज एक तुफान आया हुआ है सबसे जादा चोट गरीब जनता को लगी है मजदूरों को हजारों किलोमेटर पैदब, भूका, प्यासा चलना पड़ा और जो हमारी रीर की हटी है, स्मॉल और मीडियम बिजनिसेज, जो इस देश को रोजगार देते हैं वो एक के बाद एक, एक के बाद एक बंद हो रहे है हिंदुस्तान को कर्ज की जरूरत नहीं है, आज हिंदुस्तान को पैसे की जरूरत है गरीब जनता को पैसे की जरूरत है, इसलिए कॉंग्रेस पार्टी एक अबाद से, सरकार से चार मांगे कर लिए पहली मां हर गरीब परिवार के बैंक अकाउंट में महीने का 7500 रुपए 6 महीने के लिए डाला जाए मनरेगा को 100 दिन नहीं बलकि 200 दिन के लिए चला जाए जो हमारे स्मॉल और मीडियम बिजनसें हैं उनके लिए तुरंट एक पैकेज दियार किया जाए और जो हमारे मजदूर आज सर्कों के खड़े हैं वापिस घर के और लोट रहे हैं उनको लोटाने के लिए एक दम सुविधा दी जाए